वहीं धार्मिक नगरी अयोध्या में 22 जनवरी को भगवान श्री राम लला अपने दिव्य भव्य मंदिर में विराजमान होने जा रहे हैं। इसी कड़ी में रामादल ट्रस्ट के अध्यक्ष पंडित कल्कि राम ने रामलला के लिए एक विशेष पोशाक तैयार करवाया है, जिसमें रामलला के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास को भेंट भी किया जा चुका है। वहीं जानकारी देते हुए रामादल ट्रस्ट के अध्यक्ष पंडित कल्कि राम ने कहा कि रामलला के लिए विशेष पोशाक तैयार हो गया है। प्राण प्रतिष्ठा के बाद अस्थायी मंदिर में विराजमान रामलला यही पोशाक धारण करेंगे। इतना ही नहीं, विशेष पर्व और उत्सव पर अपने सामर्थ्य के अनुसार नवीन पोशाक अर्पित करते आए हैं और आगे भी ये क्रम जारी रहेगा। हमारे प्रभु राम से यही कामना है कि रामलला की कृपा प्रधानमंत्री मोदी पर बनी रहे और उनका प्रयास सफल हो। इसके लिए उन्होंने एक पोशाक तैयार कराया है जिसमें हीरा पन्ना लगाया गया है। राम जन्मभूमि के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास को समर्पित भी किया जा चुका है पोशाक। ये पोशाक 22 जनवरी को अस्थायी मंदिर में विराजमान रामलला को धारण भी कराया जाएगा।
देखिए, यह उस दिन का वस्त्र है जिस दिन भगवान रामलला प्राण प्रतिष्ठा होकर के अपने वह भव्य मंदिर में विराजमान होंगे और गर्भगृह विराजमान होने के बाद में यह वस्त्र धारण कराया जाएगा। इसलिए यह वस्त्र श्री पंडित कल्कि राम जी जो रामा दल के अध्यक्ष हैं उन्होंने समर्पित किया है और ये समय समय पर सब दिन देते रहते हैं। और सही बात, मुख्य बात यह है कि इनकी जो है वो विजय ध्वज है, इस विजय ध्वज को भी।
देखिए, हम अपने यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी के उत्तम स्वास्थ्य, दीर्घायु जीवन, दिव्य चिरजीवन बना रहे, जिसकी इस देश को, सनातन धर्म को जरूरत है। राष्ट्र मंदिर निर्माण के निमित्त जो उनका प्रयास वह सफल हो, इसके निमित्त अपने अनुष्ठान के अंतर्गत अखिल ब्रह्मांड नायक की कृपा उन पर बरसती रहे जो बरस रही है। इसलिए समय समय पर अपनी सामर्थ्य के अनुसार नवीन पोशाक अर्पित करते आ रहे हैं और आगे भी यह क्रम जारी रहेगा। सरकार की कृपा हमारे प्रधानमंत्री पर बनी रहे, उनके प्रयास सफल हों, विरोधियों का नाश हो और भारत विश्व पटल पर महाशक्ति का सिरमौर बनकर ब्रह्मांड नायक प्रभु श्री राम की कृपा से मतलब प्रतिष्ठित हो, इसलिए पोशाक अर्पित की है। और।